जनकी विकास में अग्रसर सरकार जनगन मन के हुए सपने अपसाकार अब हम जैसे यूवाओ को टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि उत्राखंट सरकार के मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना के जरिए हम यूवाओ को रोजगार से जोड़ा जा रहा है अलग-अलग विभागों में चलाई जा रही अलग रोजगार योजनाओं का लाब देने के लिए अब एक ही जगे पर कैम्प लगाकर सारी ओप्चारिक टाइम पूरी की जा रही है जैसे सिलाई, बुनाई, फल्चबजी विक्रेता ऐसे लोगों को भी सरकार पित्तिय अनुदान दे रही है धामी जी की सरकार ने कुरोना काल में प्रभावित हुई भरती प्रक्रियाओं में योगों को बड़ी रहत देते हुए समुह का और खा के पदों पर आयो सीमा में एक वर्ष की छूट दी है और यही नहीं मार्च 2022 तक होने वाली भरती परिक्षाओं में लिया जाने वाला शुल्क भी धामी जी ने अब माफ कर दिया है दीर चंदर सिंग गडवाली प्रेटें सोरोजकार योजने के तहट दीर जाने वाली सबसीड़ी को बड़ाया जा रहा है अब स्टार्टक के लिए भी सरका युवा को जहूलियत देरी शेनगर, हलदवानी और देहरादून के मेडिकल कॉलेजों में 501 पदों को शजित किया गया है और इसे के साथ ही राज्की नर्सिंग कॉलेज बाचपुर में 70 पदों की स्विक्रती दे दी गई है उत्राखंड में लगबग 22-24,000 रिक्त पदों और बेकलॉग के साथ ही समस्त रिक्त पदों पर भड़ती प्रकिरिया शुरू हो चुकी है अब मिलेगा हमें रोजियर का दिकार युवाओ के संग है हम, उत्राखंड है हम नमस्कार उत्राखंड की खबरों में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथा का अश्पोनी और देखते हैं खबरे विस्तार से नय साल की चुट्टियों पर उत्राखंड में लुफ्ट उठाने वाले सलानियों के लिए अच्छी खबर है सलानियों को ताजे बर्फवारी का मज़ा लेना ही तो उत्राखंड के और रुक कर सकते हैं इस बार दिसम्बर के अंदिम सब्ता से लेकर जनवरी पहले सब्ता तक मौसम सुहाव ना रहने वाला है और आगे जो एक्टिविटीज की बात करें तो अभी आप दो तिन दिन पीछे जो था तो टेंपरेचर थे तो नियुनतम खास करें डाउन थे और दिन के तापमान भी थोड़े गिरे एक आद दिन ऐसा रहा कि कोलडी कंदिशन में मिली है और दो दिन पीछे वी रहे और आगे आगे जो प्लेंस अमरे वाले डिस्टिक्स हैं जए बादेश मामंतरी अशोक मैखुरी ने बतायी कि प्रदेश सरकार ने सभी कर्मचारियों के लिए अभी तक कोई भी ऐसा निर्ने नहीं लिया है जो साथ इनों ने बताया कि पूर्व सरकारों की भातिराज्य सरकार भी नियमा ववली के अनुसार हमें नियमिती करण करने के साथ साथ हमारा लगातार 12-13 सालों से सरकारों के दरह शोषन किया जारा है हमारी मांग ये है कि इस प्रकार से पूर्व में पूर्व की सरकारों द्वारा कुछनी अमावली बना करके हम शंबिदा पर जितने पी डबलुडी में काम कर रहे हैं उनको पूर्व की महाती नियमिती करण का कार्या यह सरकार करेगी आमाद्वी पार्टी के प्रदिख प्रवक्ता नवीन पिरिशाली ने बताया कि सरकार ने पांस साल में उत्रकंड पर ऐसा क्या काम किया जिससे उत्रकंड के लोगों को विकास मिला हो वनमंत्री हरक सिंग रावत पर आरूप लगाते हूँ उनको ने कहा कि पांस साल से वनमंत्री ने कुछ नहीं किया दो नदियों में अवैद खनन हो रहा है और जिसके जाच के आदेश दिये हैं जिससे पता चलता है कि सरकार प्रश्टाचार में लिप्त है लेकिन आज तक जाच क्यों नहीं हुई कहीं उतरकन के लोग भी इस खनन मामले में शिकार हो गए वनमंत्री ने माफिया को संरक्षण देने का काम किया है यहां कि सरकार चाहिए व्भू माफिय रहा है जो एक गंभीर मसला है कि सरकार के मंत्री नहीं यह सवाल उठाया है कि यहां पर खरनन हो रहा है तो आप देख सकते हैं कि परदेश में किस प्रकार से माफिया सरकार चल रही है और इन सरकार ने माफियाओं से हाथ मिलाया हुआ है इस परदेश को करोलों रूपए की राजrates सुहानी हो रही है जिसके चलते हमारा प्रदेश पूरी तरह से पीछे जा रहा है साल 2022 के चुनाव करीब आते ही सभी राजनेतिक दलों के नेता सक्री होटे हैं पिरान कलियर वदानसवा से दो बार वधायक रहे हाज जी पुरकान अहमद ने कहा कि दहरादून में हुई राहूल गांदी के अतिहासिक रहली ने बता दिया है कि 2022 में उत्राखन में कॉंग्रेस की सरकार बनने जा रही है क्योंकि लोग भाजपा की करनी और कतनी से परिशान हो चले हैं बहुत एध्यासिक रही होई और जंता ने मन बना चुका है कि जो बीजेपी वने वाजिक खेते हैं सब खोगले लिग ले कि आने वाला 2022 कोंगरिस का होगा और कोंगरिस की आपर सरकार बनेगी उत्राखण में उर्जा विभाग को नई उचाई पर ले जाने की कवायट तेज हो गई है इसी गड़ी में पावर प्रांश्मिशन कार्पोरेशन उत्राखण लिमिटेड यानि पिटकुल के नए प्रबंध निदेशक की न्युक्ति की गई है UPCL के प्रबंध निदेशक इंजीनियर अनिल कुमार को विभाग में बहतर प्रदशन के बाद पिटकुल के प्रबंध निदेशक की अतिरिक्त जमदारी सौप दिगई है काफी दिनों से पिटबुल के प्रबंध निदेशक की न्युक्ति को लेकर चर्चा थी सरकार की तरफ से कहा गया था कि प्रभन नदेशक पत पर किसी वरिष्ट या योग इंजीनियर को बठाया जाएगा सारी शक्ति दे सकें, सारी शक्ति लगा सकें और अच्छी एफिसेंसी से काम कर सकें एस बिलोट में प्लाल इतना ही अमस्कार